Hello friends, welcome to Study with देव। Study with देव YouTube channel पर मैं देवेंद्र आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आपने अभी तक Study with देव YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लेना और साथ में बेल आइकन बटन जरूर ऑन कर लेना, ताकि जब भी नर्सिंग, फार्मेसी और पैरामेडिकल से जुड़ी हुई कोई भी नई अपडेट आएगी सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं KGMU BSC nursing admission 2020 की जो एक्सपेक्टेड cut off है रैंकिंग के अनुसार, उस cut off के बारे में बात करेंगे कि आपकी कितनी रैंकिंग होगी तब आपका सिलेक्शन हो जाएगा गवर्नमेंट कॉलेज में, गवर्नमेंट KGMU कॉलेज में आपका सिलेक्शन हो जाएगा नर्सिंग में। बिल्कुल सटीक cut off देखेंगे और वीडियो को पूरा देखोगे तभी आपको समझ में लगे, समझ में आएगा कि इसका रूल और रेगुलेशन कैसे है, कैसे cut off ऊपर नीचे हो सकती है। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना, मैं लास्ट में बताऊंगा कि cut off यदि आपकी इस जो मैं बता रहा हूँ रैंकिंग उससे ज़्यादा है फिर भी आपका सिलेक्शन हो सकता है, उसका चांसेस कैसे बनेंगे। ठीक है, तो इस बात का आप ध्यान रखना। तो वीडियो को एंड तक सभी लोग देखना और वीडियो को जिस जो भी लाइक सभी लाइक करोगे, जो भी देखोगे सब लाइक करके जरूर जाओगे और कमेंट करके लास्ट में बताओ कि ये जानकारी आपको कैसी लगी। ठीक है, तो हम cut off के बारे में बात करेंगे। और दोस्तों आपको बता दूं कि जिसका भी इसमें इस cut off से मैं अंतर्गत नहीं है तो परेशान ना हो, अपनी तैयारी को राजस्थान के लिए बरकरार रखें। राजस्थान में जो बीएससी नर्सिंग के फॉर्म है वो ऑल स्टेट के कैंडिडेट, ऑल इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं राजस्थान के लिए। तो आप सब राजस्थान के लिए अप्लाई कर सकते हो। यदि आपको KGMU यूनिवर्सिटी नहीं मिलती है तो राजस्थान के लिए अप्लाई कर सकते हो, राजस्थान में आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा। उसके लिए बस आपको करना क्या है, तैयारी अच्छे से करनी है। ठीक है, तो बात करेंगे हम cut off के बारे में। तो चलिए दोस्तों आगे चलकर वीडियो को अब स्टार्ट करते हैं। ठीक है दोस्तों, हम आगे cut off के बारे में देखेंगे। अब KGMU BSc nursing 2020 admission cut off, total college है, टोटल कॉलेज बता दो आपको दोस्तों, टोटल कॉलेज है आठ टोटल कॉलेज है KGMU यूनिवर्सिटी के अंतर्गत नर्सिंग के, जिनमें से सात प्राइवेट, सात प्राइवेट कॉलेज है और एक ही गवर्नमेंट कॉलेज है ओनली। जो KGMU यूनिवर्सिटी है लखनऊ वाली, उसके अंतर्गत आठ कॉलेज है टोटल नर्सिंग के, उनमें से एक गवर्नमेंट कॉलेज है, बाकी सात प्राइवेट कॉलेज है। ठीक है, गवर्नमेंट कॉलेज KGMU में कॉलेज की कॉलेज में सीटों की संख्या देखेंगे हम तो यूआर कैटेगरी के लिए पचास सीट्स है, ओबीसी के लिए ट्वेंटी सेवन और एससी के लिए ट्वेंटी वन और ओबीसी सॉरी एसटी के लिए टू सीट्स है, यानी कि टोटल हंड्रेड सीट्स हैं। किसके किसमें, KGMU कॉलेज है ना गवर्नमेंट बीएससी नर्सिंग का, उसमें टोटल हंड्रेड सीट है। तो अब उन हंड्रेड सीट में cut off का cut off कैसे रहेगी, आपकी रैंकिंग के अनुसार cut off देखेंगे और इस cut off में कैसे फेरबदल हो सकता है, इसको मैं आपको वीडियो में अंत तक बताऊंगा कि आपको कैसे इसमें फेरबदल देखने को मिलेगा। ठीक है, इससे पहले मैं आपको ये बता दूं, cut off बताने से पहले, यदि आपका सिलेक्शन KGMU में नहीं होता है तो RUHS जो नर्सिंग एंट्रेंस एग्जाम है उसके लिए सभी अप्लाई कर दो। और नर्सिंग एडमिशन में एंट्रेंस जो तैयारी करवा रहा हूँ मैं इस चैनल पर पूरी तैयारी करवा रहा हूँ कि आपको कैसे गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा, कैसे उसमें क्या है प्रोसेस सारे बता चुका हूँ मैं इससे पहले वाले वीडियो में कहीं भी। और जो तैयारी ना, तैयारी इतने अच्छे तरीके से करवाऊंगा कि आपके पूरे के पूरे क्वेश्चन मेरे द्वारा करवाए गए क्वेश्चनों में से वापस रिपीट हो जाएंगे। ठीक है, तो उसके लिए आपको हमारे चैनल पर बने रहना है। तो हम cut off की बात करेंगे इस वीडियो में। ठीक है, तो cut off एक्सपेक्टेड है रैंकिंग के अनुसार।
तो रैंकिंग के अनुसार सबसे पहले ओवरऑल रैंकिंग की बात करेंगे, फिर कैटेगरी रैंकिंग की बात करेंगे। तो आप सब लोग जैसे देख रहे हो कि यदि आप यूआर कैटेगरी से हो और यदि आपकी रैंकिंग वन से फिफ्टी के अंतर्गत है, मान लो वन से फिफ्टी के अंतर्गत आपकी रैंकिंग है, तो आपको कॉलेज मिलने, कॉलेज मिल सकता है, मिलेगा नहीं, मिल सकता है, क्योंकि इसमें कुछ चेंजिंग होगा वो मैं लास्ट में बताऊंगा कैसे मिल सकता है, उसमें मिल सकता है क्यों लग रहा है, मिल जाएगा नहीं क्यों बोल रहा, ठीक है। और आप यदि ओबीसी कैटेगरी से हो और यदि आपकी रैंकिंग ओवरऑल रैंकिंग की बात कर रहा हूँ, कैटेगरी रैंकिंग बात नहीं कर रहा, कैटेगरी की बात में करूँगा, कैटेगरी ओवरऑल रैंकिंग आपकी 51 से 77 है तो आपको 100% गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा। इस बात का ध्यान रखना कि आप ओबीसी कैटेगरी से हो और आपकी ओवरऑल रैंकिंग 51 से फिफ्टी सॉरी 77 के बीच में है तो आपको 100% गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा। इसी के साथ यदि आप एससी कैटेगरी के कैंडिडेट हो और यदि आप कैटेगरी के कैंडिडेट हो तो आपकी रैंकिंग 78 से 99 है तो आपको 100% गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा। एसटी के हो तो आपकी रैंकिंग 100 से 101 के बीच में है, यानी कि इससे पहले हो सकती है। यदि मान लो किसी की किसी की रैंकिंग एसटी का कैंडिडेट है, उसकी रैंकिंग टू ही है तो उसको तो मिलेगा ही मिलेगा, लेकिन मैक्सिमम आपकी इतनी तक तो होनी चाहिए, इससे ज़्यादा होगी तो फिर आपको नहीं मिलेगा, चांस नहीं है। यदि आपकी एसटी में सौ हंड्रेड से वन जीरो वन के बीच में है, यानी कि वन जीरो वन तक है आपकी एक से रैंकिंग, तो आपको चांसेस है कि आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा। आप कैटेगरी रैंकिंग की बात करेंगे, यदि आपकी ओबीसी कैटेगरी से हो आप और आपकी कैटेगरी रैंक वन से ट्वेंटी सेवन है तो आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिलने के पूरे चांसेज है। इसी के साथ एससी में हो आप तो एससी में आपकी रैंकिंग आप देख रहे हो वन से ट्वेंटी वन के बीच में है, तब भी आपको पूरे चांस है, कैटेगरी रैंकिंग की बात कर रहा हूँ अब। और एसटी में हो वन से टू के बीच में है आप कैटेगरी रैंकिंग, तो आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिलने के चांसेज है, ठीक है। अब यूआर की बात करते हैं। यूआर में मैंने एक शब्द बोला था कि हो सकता है, तो हो सकता है इसलिए बोला था मैंने क्योंकि किसी कैंडिडेट, मान लो कोई एसटी का कैंडिडेट है, एसटी का कैंडिडेट है, उसके उसकी ओवरऑल रैंक है फाइव, तो उसको तो इसी के अंतर यूआर के अंतर्गत रखा जाएगा और जो एसटी की सीट थी उसकी एसटी की सीट को खाली कर दिया जाएगा क्योंकि रिजर्वेशन की वजह से इनको खाली कर दिया जाएगा और उस जगह पर आपका जो यूआर का कोटा था, यूआर का कोटा पर एसटी का बंदा कब्जा कर लेगा, ठीक है। इस वजह से जो फिर क्या हो जाएगा, यूआर के कैंडिडेट की फिर रैंकिंग क्या रह जाएगी, वन से फोर्टी नाइन ही रह जाएगी। ऐसे मान लो एक एसटी का, एक एससी का, एक ओबीसी का, तीनों कैंडिडेट पास आ गए बीच में, तो यूआर का जो यूआर रैंकिंग रहेगी ओवरऑल यूआर कैंडिडेट की वो तो कितनी हो जाएगी, फोर्टी सेवन ही रह जाएगी, फोर्टी सेवन वालों को मिलेगा क्योंकि तीन तो S T S T S C OBC के बंदे आ गए, इस वजह से चेंजिंग हो गया आपकी, ठीक है। तो दोस्तों बताना है कि ये वीडियो आपको कैसा लगा और मेरे द्वारा ये जानकारी आपको दी गई है ये कितनी अच्छी लगी। और दोस्तों मैं आपको एक बात और बता दूं कि इस रैंकिंग में प्लस माइनस टू हो सकता है, यानी कि या तो प्लस ज़्यादा प्लस टू ज़्यादा हो जाएगी या प्लस माइनस टू कम हो जाएगी, तो इस बात का भी आप ध्यान रखना। और ये बिल्कुल सटीक है, लगभग इसी के आसपास रैंकिंग जाएगी, मात्र हंड्रेड सीट्स है, हंड्रेड सीट्स में आप देख लो अब क्या हो सकता है। फॉर्म अप्लाई करने वालों की संख्या सात से आठ, सात आठ हज़ार से भी ज़्यादा है, यानी कि मिनिमम सात आठ हज़ार तो है ही सही सौ सीट्स के लिए अप्लाई करने वाले। वैसे तो कॉलेज तो एट है, लेकिन मैंने बताया कि मैं गवर्नमेंट कॉलेज की कट ऑफ बताई है मैंने ओनली गवर्नमेंट कॉलेज की, ठीक है। इस बात का ध्यान रखना, गवर्नमेंट कॉलेज में ये बिल्कुल सटीक कट ऑफ है, यही कट ऑफ जाएगी आपके लिए, ठीक है। सभी कमेंट करके बताना कि आपको जानकारी कैसी लगी। और यदि आप राजस्थान में जो बीएससी नर्सिंग एंट्रेंस एग्जाम होने वाला है उसकी तैयारी करना चाहते हो तो आप हमारे साथ जुड़ जाइए। ज़्यादा से ज़्यादा आप हमारे साथ जुड़ोगे तो आपकी पूरी तैयारी करवाई जाएगी। R H S super express क्लासें आने वाली हैं कुछ ही दिनों में, वो क्लासें जैसे आएगी आपको धमाका ही धमाका लगेगा। यदि वो क्लासें आप अटेंड कर लेते हो तो पूरे क्वेश्चन उन्हीं क्लासों में से आ जाएंगे। ऐसा ही पहले का जब वो बी एच यू का B S C nursing entrance exam हुआ था उसमें भी ऐसा ही हुआ, उसमें मैंने B H U super express क्लासें चलाई थी तो वो क्लास उन क्लासों से डायरेक्ट क्वेश्चन आ गया था। बस आपके लिए यही एक सोल्यूशन है आपकी राजस्थान के लिए, फॉर्म अप्लाई करो। राजस्थान ऐसा एक स्टेट है जिसमें all India candidate form apply कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। इस बात का ध्यान जरूर रखना सब। और तेरह नवंबर तक राजस्थान में फॉर्म अप्लाई हो रहे हैं, इसके बाद आपके फॉर्म एक्सेप्ट नहीं होंगे, तो आप तेरह नवंबर से पहले ही फॉर्म अप्लाई कर दो जो भी फॉर्म अप्लाई करना चाहता हो। और जिसको ज़्यादा जानकारी चाहिए उस वो मेरे व्हाट्सअप ग्रुप को ज्वाइन कर सकता है, साथ में टेलीग्राम ग्रुप भी मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दी है, वहाँ से सभी ज्वाइन कर लेना उनको, ठीक है दोस्तों। धन्यवाद, मिलते हैं नई इन्फॉर्मेशन के साथ नए वीडियो में, ठीक है, बाय।